अस्लाम लीकुर में हापकास बब्लूला होरी और आज जो फून में आपके लिए लेके आँओ ये काफी डिफरेंट सा फून है फीचर्स भी काफी अच्छे लेके आता है और जो लोग में चैनल फालो करते हैं उनको पता है मेरे चैनल पर ये जो डिफरेंट से फून है ये थोड़ा फून होते हैं मतलब रगिड फून और आज वाला जो रगिड फून है ये आता है यूले फून की तरफ से उनका आर्मर 20WT जो लेटस ट्रेटिट फून है और काफी अच्छे और कुछ यूनीक फीचर्स भी लेके आता है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं देखो वीडियो अच्छी लेगे तो इसको लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो तीन बॉक डपए कर देते हैं बाकी Box के Content में 2 पेचकस भी रखे मैं इंदोंने अब इंग्लिश में बोले तो करे फोоло का दपा है और तो देखते हैं आगे कहाँ पे काम आते हैं और ये काली सी डटी भी है ये डटी भी देखते हैं कहाम पे लगती है फोन को कुछ यूनीक सी लूक और यूनिक फीचर दे देती है और एक रेड एकसेंट वाली टायर सी टू सी एक कच्छी सी डेटा केबल है और 33 वाट की पावर बिक भी आपको मिल जाती है फोन में तो देखो फोन की तरफ आते हैं अब यह जो आर्मर 20WT है यह कॉंपक्ट साइस के अंदर डिजाइन किया ह यूले फून ने 5.6 इंचिस का डिस्प्ले साइज है और चोटे साइज का यह फून है बैक के ओपर देखो तो एक रबर आइस टाइप की फील है और एक मैटल प्लेट लगी हुए जिसके ओपर चार स्क्रूज है और पहला जो पेच का डबबे में से निकलाता था ना वो यहां पे काम आएगा पेचो को रिमूव करोगे तो नीचे इसकी सिम स्पेस है मतलब यहां पे सिम में लगा सकते हो और दो सिम के साथ मेमरी का दो टेराबाइट तका लग सकता है और अगर यह पेच जल्दी जल्दी में गुमाते हुए तो फिर देसी तरीका टेप काम आ रहा है इसका इसको उपन करोगे तो दूसरा पेच कास यहां पे इस्तमाल होगा और यहां पे इसका अंटीना लगेगा जो रिमूवेबल डबे में से काली से डंडी निकली थी नहीं तो जो इस फोन को बना देती है वाकी टॉकी रगड फोन और यह इसका एक स्पेशल यूले फोन इसको डिजाइन किया है लाइक ऐसी सिच्वेशन में जहां पे मुबाइल नेटवर्क अवेलेबल नहीं है तो यह जो फोन है ऐसे वाकी टॉकी डिवाइस किसी दूसरी वाकी टॉकी डिवाइस से कम्यूनिकर कर सकता है विदाउट मुबाइल नेटवर्क तो यह एक यूनिक फीचर है क्योंकि देखो रगइट फोन जो ब्रैंड है कुछ ना कुछ यूनिक करते रहते हैं और देट्स वाइए मैं इनको कवर करता रहता हूं अपने चैनल के ओपर हो काफी अच्छी आपकी तरफ से रिस्पोंस और डिमांड भी रहती है और यह जो र फ्रंट से हिट होगा तो गलास है वो डेमिज हो सकता है फ्रंट साइट से वैसे ही यह जो रगइट फोन से ना यह आई थिंक पाकिस्तान भी भी कोई ब्रैंड अपनी कोई खिदमात सा नजाम देनी चाहिए उनको क्योंकि यहां पे जो यूजर है ज्यादा टाइप के दे रखा गया है और दूसी साइट पे वॉलियम बटन के साथ यह जो औरिंज एक्सेंट के अंदर बटन है यह पुश्टू टॉक बटन है जब अटीन आप उपर अटेच कर लोगे तो बटन प्रेस करोगे तो फिर यह वॉकी टॉकी की तोर पे काम आएगा और अगर आप लेकिन ओवराल जो स्क्रीन का एक्स्पीरियंस है वो काफी बैटर है लाइक आप टूर पे गए होगे हो कुछ टाइम के लिए के लिए आपको कॉंटेंट वगरा देखना है आपको वीडियो देखनी है तो आप देख सकते हो अच्छी क्वालिटी में यहां पर चलती है ड जाहरा बैटरी भी बड़ी चाहिए अल्मोस्त 11,000 एमेज की बैटरी है अगर टू भी एक्जेक्ट में बात करूं तो 10,850 एमेज की बैटरी है जो नहीं खत्म होती भाई मतलब बैटरी बैकप तो बहुत जबरदस किसम का तीन तीन चार्चर दिन यह फून हैसी निकाल जाता है और रिवर्स वाइड जो चार्जिंग होती है उसके जरीए आपके दूसरी जो एक्सेसरी है उनको भी थोड़ी एक्सेजन दे सकता है अगर कोई फोट होने वाली ए 1850 mm की मैस से बैटरी को चार्ज करने के लिए जो चार्जिंग का नंबर है 33 वाट वो भी काफी अच्छा है और जो टिकनालोजी है वो भी काफी बैटर है चार्जिंग इनकी तो स्पीड से चार्ज होगा फून तो बाकी उसके लावा परफॉर्मंस वाली साइट पर भी य यह थोड़ा सा परफॉर्मंस के ओपर भी अच्छा काम कर रहे हैं लाइक पहले कोई वीक हाडवेर्स होते थे लेकिन अभी यह काफी ग्रैजुली इंप्रूफ कर रहे हैं हेलियोगी 99 का जो चिपसेट है अच्छी परफॉर्मंस है आपको डे टो डे यूज भी बड़ अच्छा हैंडल कर लेता है और आपको बता है के परफॉर्मंस अगर आपने कैजुवल ची फोर्टी एप्रिस की गेमिंग करने है तो वह भी काइंड ओफ डिसेंट है अब द इसको तो वह भी देखेंगे जब उनकी बारी आएगी बाराल इसके अंदर 12GB RAM है जो multitasking बहतरी हैं और 256GB storage है और यह storage का भी बहुत बड़ा नंबर है जिसको आप expand भी अगर करना चाहो तो 2TB तक का memory card लगता है इसको tape को अतार के नीचे वाली plate पे और software वाली side पे आजे त इसमें कोई भी blotware नहीं है जो usable app है इनकी जो tools से related apps है वो इनने रखी हुए इसके इनको आप utilize कर सकते हो software भी ठीक है camera भी kind of जो 50MP है इसके कोई daylight के samples आपको दिखा देता हूँ हां rugged phone की category में जो camera है इसकी photography में kind of decent rate करूँगा video graphic भी kind of average type की बना लेता है थोड़ी shaky shaky सी बनती है लेकिन हां गुजारा कर सकता है front पे 16 megapixel की selfie है कुछ samples उसके भी आपको दिखा रहा हूँ screen को पर आप देख सकते हैं तो गुजारा माफिक selfie because यह full-fledged camera phone नहीं होते हैं लेकिन जिस purpose के लिए इनके अंदर camera रखे होते हैं उस purpose को यह पूरा कर देते हैं और देखो जहां तक इस phone की price है वो 270 dollar के असपास है international market के अंदर और पाकिस्तान में because यह official आते नहीं है अगर आप लेके आओगे तो 270 को अगर PKR से multiply करोगे तो एक तो वहाँ पर तुबाही पर फिर जाएगी price की और दूसरा उसके बाद जो PTA tax है वो मैंने pay किया कोई 32-33 आरपे के आसपा तो यह सारे factors मिला के ना पाकिस्तानी जो market है ना यह out of mind हुई है भाई समझ में नहीं आ रही के कहां पर चीज़े जाकर रुकेंगी और इस फून के साथ यूले फून ने कुछ customized accessories भी लखी है जो बिल्कुल optional है उनकी cost अलग सी add होगी अगर कोई user उसको लेता है एक तो armor case है वो लगा के अब जारे है इसको case की तो जरूरत नहीं है लेकिन वो case लग जाता है उसके साथ कुछ hook attach हो जाती है उसकी अपनी कुछ uses है और उसके लावा case लगाने के बाद आप अगर कुछ stand लेना चाहते है इस spoon के साथ तो stand भी मिल जाता है अच्छी quality का stand इन मैं link रख दूँगा अगर आप interested हो ज्यादा details चेक करना चाहते हो तो उन links के थुरूँ आप इसको मतलब check कर सकते हो तो वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe के साथ bell icon दबा लेना future videos को notification आपको मिलते रहेंगे ये वीडियो ये तक थी मिलते है next video में thanks for watching अलाफेज